हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? मुझे पता है मेरे सारे बच्चे बिल्कुल परफेक्ट हैं। तो बच्चों, हमारी आज की क्लास में हम कुछ ऐसे शब्द सीखेंगे, कुछ ऐसे वर्ड सीखेंगे जिनका यूज हम अक्सर डेली करते हैं और इन वर्ड्स को हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में सीखेंगे, ठीक है? तो फटाफट भाग कर जाइए, अपनी एक रफ नोटबुक लेकर आइए, पेन या पेंसिल भी लाइए और स्केच पेन भी लेकर आइए, क्योंकि हमें लर्न करने के साथ साथ स्टार्स भी बनाने हैं। जाइए फटाफट लेकर आइए। तो ले आए बच्चों आप? ओके, हमारा आज का सबसे पहला शब्द है आई। इंग्लिश में बोला जाता है आई और हिंदी में बोला जाता है मैं। जल्दी से अपनी रफ नोटबुक में लिखिए। अब मैं कैसे लिखते हैं? म, ए की मात्रा और पीछे बिंदु, मैं। इंग्लिश में आए और हिंदी में मैं। जैसे एक इंग्लिश में सेंटेंस है I am an Indian, मैं भारतीय हूँ, ठीक है। अब हमारा आज का दूसरा शब्द है माय, और माय को हिंदी में क्या बोला जाता है? मेरा। म, ए की मात्रा, र और रा के पीछे बड़े आ की मात्रा, मेरा। माय को हिंदी में बोला जाता है मेरा। My name is Kanwal Gujral, मेरा नाम कंवल गुजराल है, ठीक है। अब अगर आपको आए और माय दोनों लर्न हो गए तो अपनी रफ नोटबुक में एक सुंदर सा ऐसे स्टार बनाइए। और अगर आपको स्टार नहीं बनाना आता तो कोई बात नहीं, आपके साथ कोई बड़ा आपकी मम्मा या पापा या ग्रैंड पेरेंट्स बैठे हैं तो उन्हें बोलिए आपके लिए एक सुंदर सा स्टार बनाएंगे। और अगर इस वक्त कोई नहीं है तो कुछ नहीं होता, आप अभी लर्न कर लीजिए और बाद में अपने पेरेंट्स को बोलिएगा कि आपके लिए सुंदर से स्टार बनाएं, क्योंकि आज आपने टेन न्यू वर्ड्स हिंदी और इंग्लिश में लर्न किए हैं, ठीक है। अब हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड है यू। इंग्लिश में यू और हिंदी में तुम। त छोटे ऊ की मात्रा म। तो इंग्लिश में बोलते हैं यू और हिंदी में बोलते हैं तुम। You are a good girl, you are a good boy. तुम गुड गर्ल हो, तुम गुड बॉय हो, ठीक है। लर्न हो गया। जल्दी से एक सुंदर सा स्टार बनाइए। अब हमारा नेक्स्ट वर्ड है योर।
अब बच्चों इसे कुछ बच्चे बोलते हैं यूअर, तो यूअर गलत प्रोनाउंसिएशन होता है, सही से बोला जाता है योर। एक बार फिर से बोलिए योर। और योर को हिंदी में बोला जाता है तुम्हारा। त छोटे उ की मात्रा, आधा म, ह, ह के पीछे बड़े आ की मात्रा, र और रा के पीछे बड़े आ की मात्रा, तुम्हारा। जैसे एक सेंटेंस है, व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है। ठीक है, लर्न हो गया। लर्न हो गया तो जल्दी से एक ब्यूटीफुल सा स्टार बना दीजिए। अब हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड है वी, और वी को हिंदी में बोला जाता है हम। ह म हम, डब्ल्यू ई वी, ह म हम। जैसे वी आर स्टडिंग, हम पढ़ रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो इंग्लिश में वी और हिंदी में हम। लर्न हुआ तो एक सुंदर सा स्टार बना के दिखाइए। वेरी गुड। हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड है इज। इंग्लिश में बोलते हैं इज और हिंदी में बोला जाता है है। आई एस इज और इंग्लिश में है। दिस इज अ पेंसिल, यह पेंसिल है। ठीक है बच्चों, लर्न हो गया। लर्न हो गया तो एक प्यारा सा छोटा सा स्टार बना दीजिए। हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड है वॉज। कुछ बच्चे इसे बोलते हैं वाज, तो बच्चों वाज गलत प्रोनाउंसिएशन है। डब्ल्यू ए एस वॉज, इसका पास्ट टेंस होता है वॉज। ठीक है, और इसे हिंदी में बोला जाता है था। आई वॉज स्टडिंग, मैं पढ़ रही थी। ठीक है बच्चों, लर्न हो गया। अगर हुआ तो आपको क्या करना है आपको पता है, एक सुंदर सा स्टार बनाना है। हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड है वॉट। अब इसे भी कुछ बच्चे बोलते हैं वाट, तो बच्चों वाट गलत प्रोनाउंसिएशन है। इसे इंग्लिश में क्या बोला जाता है? What, W H A T. और हिंदी में बोलते हैं वॉट को क्या, आधा क य और य के बाद बड़े आ की मात्रा, क्या। व्हाट इज योर नेम। अब देखिए व्हाट, व्हाट का मतलब हुआ क्या, इसका हमने लर्न किया है योर तुम्हारा, और नेम का मतलब नाम, तुम्हारा नाम क्या है। इजी हो गया ना।
अब जल्दी से एक सुंदर सा प्यारा सा स्टार बना दीजिए अगर आपको लर्न हो गया तो। अब व्हाट के बाद हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड है वेयर। क्या बोलते हैं इसे? वेयर। इसके स्पेलिंग होते हैं W H E R E, W H E R E, where. और वेयर को हिंदी में बोला जाता है कहाँ। आधा क, ह, ह के बाद आ की मात्रा और ऊपर चंद्र बिंदु, कहाँ। जल्दी से लिखिए। Where is your pencil box? तुम्हारा पेंसिल बॉक्स कहाँ है? ठीक है, वेयर लर्न हो गया तो एक छोटा सा प्यारा सा स्टार बना दीजिए। हो गया लर्न। अब हमारा आज का लास्ट वर्ड है who. W H O, who. इसे इंग्लिश में बोला जाता है हु और हिंदी में बोला जाता है कौन। Who is your sibling? तुम्हारा सिबलिंग कौन है? सिबलिंग मतलब तुम्हारा भाई या बहन कौन है, ठीक है। हु, और हु को हिंदी में बोलते हैं कौन, क, फिर बड़े औ की मात्रा और न, कौन। हो गया लर्न? अगर हो गया तो आपको क्या करना है? एक सुंदर सा स्टार बनाना है। तो बच्चों, हमारी आज की क्लास में हमने टेन न्यू वर्ड्स हिंदी और इंग्लिश में सीखे हैं। अगर आपको यह टेन वर्ड्स अभी के अभी अच्छे से लर्न हो गए तो आपके पास टेन स्टार्स हो गए होंगे, है ना? तो अपने मम्मा या पापा को बोलिए आपके लिए फटाफट से क्लैपिंग करेंगे। और अगर आपको अभी अच्छे से याद नहीं हुए तो कोई बात नहीं, आप फटाफट से अच्छे से बैठकर इन्हें लर्न कर लीजिए। उसके बाद फिर आपके पेरेंट्स आपके लिए बहुत सारी क्लैपिंग करेंगे। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, बाय, एंजॉय योर डे।